हेलो एपरिवान ओल्कम बैक टू यू इन स्टड़ी टाइम आजा मा इसेंशेल अफ फाइनांस अंतर गत रेशियो अनलाईसिस चाप्टर को याउटा निम्रिकल प्रोबलम डे राको छू जुन चा एक्जाम मा मैक्सिर्मम रूब मा शोदीने गरें छू जून क्वेशन चाए मा ये स्क्रीन मा शेर गरेको छू अजर रुक को माज मा एड़न शक्न उन्चा अन्य आमरो चाएक क्वेशन मा गिवन दियेको छू फस्ट मा दियेको छू आमलाई डेप्ट आउटस्टेंडिंग बने कती दिया छू रू 5 लाक तेशागरी रेट आप इंट्रेस्ट बने कती दिया छू 10 परसेंट सेल्स क्वेशन आमरो 20 लाक अन्य तेशागरी टेक्श बनेर कती दिया छू 30 परसेंट नेट प्रोफिट मार्जिन 5 परसेंट अन्य आमलाई इसमा गोशन नम्मर ए मा शू दिया छू वाट इज उड्लाइन्स टाइर एशियो उड्लाइन्स को टाइर एशियो कती च्वा बनेर ते शू दिया छू आमे अल्लाइ था चा टाइर एशियो फर्मलाइ के हूंच Ebit अपन इंट्रेस्ट उणच अब क्ये चा Ebit अपन इंट्रेस्ट उणच अब आमी संग के चा क्या गिबन माई एडनना सकना हुंच नत आमी संग EBIT नाईच नतर क्ये नाईच इंट्रेस्ट ते बहर आमले क्ये प्रोफिट मार्जिन प्रोफिट मार्जिन प्रोफिट मार्जिन आमे कसरे निकालना सक्छों कि इनकम आमी संग कत्ती बहे राच और आमीले कत्ती को बिगरी गरे वताँ तर्षिट मार्जिन प्रोफिट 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 मार्जिन प्रोफिन प्रोफिट म अब 20 लाक इंटु 0.05 गर्दा कता आयो net income आयास 1 लाक अली आम डिके भो net income फाइंड आड भो अब नेत income था फाइंड आड भो अब क्ये गरने क्यालकुलेशन आप और्णिंग बिफोर टैक्स गरने जोतोब और्णिंग भीफोर टैक्स ौत्या बंदा अगारी कती थेता एसको इनकम ुपिए लिएक के अपसे आक्सा ओ आत्या ऑप्टा टैक्स यो इनकम भनेगो चाहें क्यो टैक्स डिडबक्टेट अनि इन्टेस्या डिडबक्टेट वहेशस के पचीको? यो income छानी तियो युँडनाई क्यों यो net income हो after tax होनी यो क्यों interest पचेको अब ते बार आमले क्यों गज़ने before tax को निकालने before tax को गणनागो like क्यों गणने ebt बो क्यों गणने net income कथिको आमरो income थियो तो net income कथि थियो तो डिबाइड़ बाइड़ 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 वान माइनस ट्यक्ष गढ ने वन लाग डिबाइड़ बाइड़ बाइड़ नाश ट्यक्ष बने आथे आमलाए 30 परचन थे वर कोदब 0.3 और चैल्कुरिशन करदा कोदे आया है आमलाग 42,8857.14 यह चाहिंगी आयो EBT, after, sorry, before tax, before tax आए शक्या चाए अब आमले क्यों EBT मात्र चाहिए, हमें सल्ला चाहिए निक्यो EBT हो, ते भर आब आमले क्यों EBT चाहिए अब इसमा आमले क्यों EBT जोड़े बने क्या आउंच, EBT आउंच, ते शक्यों आगे आमले क्यों EBT चाहिए, इंट्रेस पने find out आमले 10% बने आचाहिए 10% काती बो? 0.10, इंट्रेस्ट आमले क्ये मा लागने आमले इंट्रेस्ट क्ये मा लागने? डेफ्ट मा अपकोर्स ते भर क्यों डेप्ट को 10 परसेंट कती भो 5 लाग को 10 परसेंट करदा कती आयो 50,000 अब आम में संक के जाए EBT पनी चा इंट्रेस्ट पनी चा अब आमले इजली के गरने EBIT फाइंड आउट गरने सक्छों तेसको लागे के गरने EBT मा के गरने इंट्रेस्ट जोडने क्यालकुलेशन आप EBIT EBIT क कस्टो EBT जो आमले अल्लेटी यता फाइंड आउट गर सक्या चों S मा के गरने यो इंट्रेस्ट जोड दीने कि गर 1,42,1857.14 पलस 50,000 50,000 है करदा कती आयो 1,92,1857.14 चा आमरकी आयो EBT आमरकी आयो EBIT अब आमे शंग के चाए EBIT पनी चा यो के चा इंट्रेस्ट पनी चा आमले के गरना सक्टो easily tie ratio find out गरना सक्टो अब के गरने आमे शंग फार्मुला अल्लेटी ना आमी लेक्षिश चाए आच अब के गरने ते फार्मुला मा के गरने बैलू पूट गरने ते बाट आमे के टाइ रेशियो find out गरना सक्टो अब ये ताने फाइनली वी ओक आउट फो टाइ अब टाइ को लागे काम गर सक्टो अब टाइक कस्टो के बना थे हमले ebit अपन इंटेस बना थे हो ebit को बैल्यू आमले find out गरें और इंटेस को बनी find out गरें और ये बैल्यू राखना कता आए पर्शन लेक्या बना थे कि इव दे कमपनी DOES NOT maintain दा टाइ। ये कमपनी ले टाइ। अब्लिके के गरने चाए रून रेन्यु लाई चाये गळ्ण रुद्ध गढ रुद्त गढ डिन्ये छा अब टेवरे के न्च ले रुद्ध रुद्ध explicar आपे का रुद्ध डिन्ये ने पेस्ट प्वえकं पास्ट रंिव कायो मतले थेल से ज्किताक रुद्ध रिषाग की था लून because times interest rate ratio of the firm is less than 5 times जो चाहे के वो question 1 solve वो अन्य हम्रों B.E. मा शोद्याचा by what percent net profit margin should increase in order to get loan renewed वन्याचा एदि त्यों company ले रोण renew गणनू छा वन्ये त्यसले कतिव net profit margin बढ़ाउनू पर छा वन्याचा त्यसको लागी के वह एदि the tie ratio must be at least 5 times कि उन्याचा tie ratio त्यसले 5 times हुनाई पर छा रोण renew को लागी एदि 5% कम छा वन्ये रोण renew चाहे उद्याईन जो आमले यहता अडलेडी वन्याचा त्यसले कमती मा 5% कि उन्याचा कमती मा 5 times चाहे कि उन्याचा tie ratio उन्याचा तू गेट रोण renew को लागी योचा कुश्यन माई वन्याचा त्यसले कि वह अब कि वह अब कि वन्याचा ओक आउट इबी आईट नेसेसरी टू गेट रिन्यूड बन्याच अमने तलग परिकित्रिया गढ़ने चाँ केश को लागी रो नीन्यू को लागी बन्याच अब आमला है थाच टाइक को फर्मूल आमले के लिखा थे हो अगी अगी अर्ड लेडी टाइक कोस्ट के लिखा थे हमले इबी आईट अपन इंट्रेस लिखा थे हो अब क्ये चाँ टाइट रेशियो चाहें की उन्यू पर्छा कम ते अपनी फाइब टाइम्स हो तो उन्यू पर्चा रो नीन्यू को लागी यो कोईशन माई चा थे बरे यहांला फाइब आयो और इबी आईट यहां अमला था चेन अनुदी इंट्रेस चें आम्री अटेशमे अटी निकाला होना यहां तैड्रेस्ट फाइब टाइम्स हो या जति उस तो इंट्रेस्ट चेंक्यहां हों चाहें आम्रों एक्जेक्ट तेहिने उन्छा जती तिन्ड बन्डे तेहिने उन्छा इन्टेस्ट मात कीने गड़ बड़ा हो देने तेहिए बड़ी कतिबो पचास अजार एबो पचास अजार इन्टु फाइब गड़ यू कतिबो टू लाग 50,000 चाया आमरो क्या आयो EBIT आयो EBIT ए ओर्णिंग बीफोर इन्कम टैक्स अमले क्यों चाहिए आछ फाइब टाइम्स टाइम नको लागी आमला EBIT एति चाहिन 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 टू लाग 50,000 अबेता आमले रिजन दिया चाहिन आचा वी नीड़ेट आर्यास तू लाग 50,000 EBIT तू गेट लोन रिण्यू को लागी आमला क्या चाहिन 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 यू इत्ती गो चाहिन आमरो EBIT चाहिन चाहिन त्यान अब नेट इन्कम चाहिन कति उता यू तक्ये आब EBIT एसमा क्येचा इंट्रेस पनी अब नेट इनकम नेट इनकम मने क्येचा इंट्रेस्ट पनी गटाउने और यू बाट इन्ट्रेस्ट पनी गटाउने EBIT माइनस क्येचा इंट्रेस्ट पनी गटाउने EBIT माँ क्येचा इंट्रेस्ट पन गटाउने अनि क्येचा इंट्रेस्ट पनी गटाउने यू गरदा क कि अब आम लाए थो नेक प्रोफिट्स और आए शेक के सो प्रोफिट्स आपके सो अपकि फर्मोल्पा-पास्त अब लगा का थे कि अब सिर्णाय थेन बीद्स और अब तें को लगाम है प्रोफिट आके सी सपस्ट कंसे और ल weit Saudis कत्तिको बिग्रिव आथे तत्यों अर्लेडी कोईशन मां गीबन थे हम्रों 20 लाग अन्यों गर्दा चाहें कत्या आयो 0.07 आयो 21 परसेंट में निकालता कत्या आयो 7 परसेंट आयो इसको मतलब के रहे चाहे एदी कमपनी ले 7 परसेंट प्रोफिट मार्जीन अर्न गर्न सक्षा भने चाहें तेसली के गर्न सक्षा रोन रिन्यू गर्न सक्षा अर्या आयो भुक्त आयो बाक्षा अर्या आयो 5 पुर्फिट अर्या आयो 6 तुद्यू ऐख भुक्त आयु जा चाहें व्याड़ा . प्रेश्जुआ आप्द अर्या युओ आवजा उस्था चाहें ए युणि अर्व।